हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज मैं आपको बताऊंगी कि महिलाओं को प्रेगनेंसी के 9वें महीने में kamar dard क्यों होता है। प्रेगनेंसी के शुरुआती महीनों में मॉर्निंग सिकनेस, जी मचलाना, उल्टी आना एक नॉर्मल सी प्रॉब्लम होती है। 3 से 6 महीने के बीच ये समस्याएं धीरे धीरे कुछ कम हो जाती हैं, लेकिन कमर या पीठ दर्द की समस्या ऐसी है जिससे प्रेग्नेंट महिलाओं को डिलीवरी तक जूझना पड़ता है। इससे राहत पाने के लिए महिला न जाने कितने उपाय करती है, जिसमें से कुछ कारगर साबित होते हैं, कुछ नहीं होते हैं। कभी कभी pregnancy में पीठ दर्द इतना बढ़ जाता है कि प्रेग्नेंट महिलाओं से सहन नहीं किया जाता। ये समस्या अधिकतर प्रेग्नेंट महिला के साथ होती ही है। इसके चलते प्रेग्नेंट महिला को उठने बैठने, लेटने और सोने में भी परेशानी होती है। मैं आज आपको बताऊंगी कि इस kamar dard के क्या कारण होते हैं, आप इससे कैसे छुटकारा पा सकते हैं। तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो दोस्तों, pregnancy में kamar dard होना बिल्कुल नॉर्मल है। आधी से ज्यादा प्रेग्नेंट महिलाओं को किसी ना किसी तरीके का kamar dard होता ही रहता है, लेकिन इससे आपको घबराने की जरूरत नहीं है। इससे राहत पाने के लिए बहुत से उपाय अपनाए जा सकते हैं। सही समय पर सही इलाज किया जाए तो प्रेगनेंसी के दौरान होने वाले पीठ दर्द से राहत पाई जा सकती है। pregnancy में पीठ दर्द दो टाइप के होते हैं। पहला होता है ट्रू बैक पेन। ये दर्द आपके लिगामेंट, डिस्क, मांसपेशियों या फिर जोड़ों पर प्रेशर पड़ने की वजह से हो सकता है। ये दर्द तब भी हो सकता है जब महिला को प्रेगनेंसी से पहले भी अगर पीठ में दर्द होता रहता है। दूसरा होता है पेल्विक पेन। ये दर्द आपके पेल्विक एरिया से शुरू होकर के पीठ के निचले हिस्से तक जा सकता है। जब आपके पेल्विक एरिया पर आपके बच्चे का भार पड़ना स्टार्ट हो जाता है तो ये दर्द आपको होने लगता है, जो प्रेगनेंसी की वजह से ही होता है। हर प्रेग्नेंट महिला को अलग अलग कारणों से पीठ दर्द से जूझना पाया जाता है। ज्यादातर बढ़ता वेट गर्भवती महिलाओं के लिए पीठ दर्द का कारण बनता है। इसके अलावा पहले से ही पीठ के निचले हिस्से में दर्द होना, ज्यादा काम करना pregnancy में kamar dard का कारण हो सकता है। इसलिए हमें ये पता होना चाहिए कि pregnancy में kamar dard के क्या क्या रीजंस हो सकते हैं। इनमें पहला रीजन होता है वजन बढ़ना। प्रेगनेंसी के दौरान पीठ और kamar dard का सबसे नॉर्मल कारण वेट बढ़ना होता है। आमतौर पर प्रेगनेंसी में 11.5 से 16 किलो के बीच वजन बढ़ता है, जिस कारण kamar dard की प्रॉब्लम होती है। बढ़ते हुए वजन को रीढ़ की हड्डी ही सपोर्ट करती है, जिस कारण प्रेग्नेंट महिला को पीठ दर्द होने लगता है। दूसरा कारण है हार्मोन में चेंज आना। पीठ दर्द होने का कारण हार्मोन में चेंज आना भी होता है। इस दौरान शरीर में रिलैक्सिन नाम का हार्मोन बनता है, जो बच्चे के जन्म के लिए पेल्विक पार्ट को ढीला करता है। इस हार्मोन के कारण प्रेग्नेंट महिला को पीठ में दर्द हो सकता है।
तीसरा कारण है मांसपेशियां अलग होना। यूट्रस के बढ़ने के कारण मांसपेशियों में खिंचाव आता है और वो अलग होने लगती हैं, जिस कारण आपको पीठ दर्द और तेज होने लगता है। चौथा कारण है स्ट्रेस। प्रेगनेंसी में अधिकतर महिलाएं किसी न किसी बात को लेकर स्ट्रेस में आ जाती हैं, कभी डिलीवरी के डर को लेकर तो कभी होने वाले बच्चे की सेहत को लेकर। इस कारण भी प्रेगनेंसी के समय पीठ में दर्द हो सकता है। ऐसे में पीठ में जकड़न होना बहुत ही आम सी बात होती है। आखिरी कारण है सही पोजीशन में ना रहना। प्रेगनेंसी के दौरान आप कैसे बैठ रही हैं, कैसे लेट रही हैं, इसका असर भी आपकी पीठ पर पड़ता है। गलत पोजीशन में रहने के कारण भी आपको पीठ दर्द की प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों, अभी तक हमने ये जाना कि ये दर्द क्यों होता है। अब हम आगे ये जानते हैं कि इस दर्द से हम क्या उपाय करके छुटकारा पा सकते हैं। इनमें पहला उपाय है एक्सरसाइज करना, क्योंकि प्रेगनेंसी में पीठ और kamar dard कम करने के लिए एक्सरसाइज बहुत कारगर साबित होती है। पेल्विक एरिया की मांसपेशियों और पेट के लिए किए जाने वाले एक्सरसाइज इस दर्द से राहत दिला सकते हैं। आप डॉक्टर की एडवाइस लेकर स्ट्रेचिंग जैसी एक्सरसाइज कर सकती हैं, इससे आपको पीठ के दर्द से राहत मिलेगी। दूसरा उपाय है मालिश करवाना। प्रेगनेंसी में पीठ दर्द से राहत पाने के लिए आप मालिश का भी सहारा ले सकती हैं। मालिश से आपको दर्द हो रही मांसपेशियों में आराम मिलता है। आप पीठ की मालिश कराने के लिए घर के किसी भी सदस्य की हेल्प ले सकती हैं या फिर अगर आप चाहें तो प्रोफेशनल थेरेपिस्ट के पास भी जा सकती हैं। तीसरा उपाय है कि सही पोजीशन में रहना। आप कैसे बैठती हैं, कैसे लेटती हैं, इन सभी पोजीशंस का असर आपकी पीठ पर होता है, इसलिए हमेशा सही पोजीशन में रहें। अगर आप बैठ रही हैं तो आरामदायक तकिए को पीठ के पीछे लगाकर बैठें। वहीं लेटते समय बाईं ओर करवट करके ही लेटें। आप चाहें तो लेटते समय दोनों पैरों के बीच में तकिया भी लगा सकती हैं, इससे आपको काफी हद तक आराम मिलेगा। चौथा उपाय है मैटरनिटी बेल्ट। ये आपको बाजार में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। प्रेगनेंसी के दौरान ये पेट पर फिट हो जाती है। आप इस बेल्ट का इस्तेमाल पीठ दर्द में राहत पाने के लिए कर सकती हैं। ये बेल्ट बढ़े हुए पेट का भार संभाल लेती है, जिससे आपको पीठ दर्द से राहत मिल सकती है। पांचवा उपाय ये है कि आप आरामदायक जूते और चप्पल पहनें। प्रेगनेंसी के दौरान आपको आरामदायक चप्पल या फिर जूते पहनने चाहिए। ऊंची हील पहनने से आपका पोस्चर बिगड़ सकता है, जिस कारण आपको पीठ में दर्द हो सकता है। छठवां उपाय है भारी सामान ना उठाएं। प्रेगनेंसी में आपको भारी सामान उठाने से बचना चाहिए, इससे आपकी पीठ पर बुरा असर पड़ सकता है और आपका दर्द ज्यादा बढ़ सकता है।
सातवां उपाय है कि पीठ के बल ना झुकें। अगर आपको झुककर कोई भी सामान उठाना पड़ रहा है तो पहले घुटने के बल झुकें, फिर सामान उठाएं। इस दौरान आपकी पीठ पर प्रेशर नहीं पड़ेगा। आठवां उपाय है कि सहारा लेकर बैठें। अगर आप कुर्सी पर बैठती हैं तो कमर के पीछे आरामदायक तकिया लगाकर बैठें, इससे आपको काफी आराम मिलेगा। तो आप इन सारे उपाय को आजमाकर अपना kamar dard को कम कर सकती हैं और इस दर्द से बच भी सकती हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी, तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको हमारी आने वाले सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई सवाल है तो आप हमें comment बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहें, खुलकर जिएं, घर में रहकर स्वस्थ रहें। घर से बाहर ज़रूरी काम होने पर ही जाएं, कोरोना से बचें, अपने परिवार का और अपना ध्यान रखें।